जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं, सारे प्यारे बच्चे बताएंगे एक बार आप सब कैसे हैं। ईसा पांचाल, Ankit, नेहा राठौड़, मोनिका डेढ़ा, अरविंद कुमार, स्वाति गुजर, ईसा पांचाल, कमला चौधरी, दामिनी, करण राठी, प्रिया गुजर, Ankit सहरावत, कुमारी निधि, सब बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है बच्चे आपका कंप्यूटर की इन क्लासेस में जो चल रही हैं। Delhi police special head constable आपका मिनिस्ट्रियल के लिए, A W T P O के लिए और Delhi Police कांस्टेबल के लिए, तीनों ही एग्जाम्स में बच्चे कंप्यूटर का बड़ा महत्व है। और कल हमने एक चैप्टर को शुरू किया था, नाम था कि आपका इंटरनेट, और इंटरनेट को हम धीरे धीरे पढ़ना शुरू कर रहे हैं। मैंने बताया कि इसको हम नेक्स्ट थर्सडे तक ख़त्म कर रहे होंगे, यानी कि फ्राइडे तक तो आपकी क्लास होती है, मंडे टू फ्राइडे, फिर इसका तीसरा पार्ट हम मंडे को कंटिन्यू कर रहे होंगे। ओके, चलो आगे भाई तो शुरू करते हैं आज इसकी दूसरी क्लास को, इंटरनेट का पार्ट टू। आप लोग टाइम टेबल देख सकते हैं Delhi Police कांस्टेबल के लिए। अब आप लोगों को पता चल गया होगा ये हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए टाइमिंग है। यूट्यूब पर ये फ्री क्लासेस हैं, हेड कांस्टेबल AWO TPO के लिए ये आपकी क्लास की टाइमिंग है। तो आज शुरू करने जा रहे हैं हम बच्चे इंटरनेट की क्लास टू। क्या शुरू करने जा रहे हैं? इंटरनेट क्लास टू शुरू करने जा रहे हैं। और आज की क्लास में हमारा टॉपिक है टॉपिक है नेटवर्क के प्रकार। इंटरनेट क्लास टू। कल हमने समझा था नेटवर्क होता क्या है, तो आज आप लिखेंगे टाइप्स ऑफ नेटवर्क। क्या लिखेंगे? Types of network. Types of network. कितने प्रकार के नेटवर्क होते हैं, क्या बोलोगे? नेटवर्क के प्रकार। नेटवर्क की अगर मैं प्रकार की बात करता हूं तो बच्चे नेटवर्क के प्रकार होते हैं हमारे कुल चार। कितने प्रकार से बात कर सकते हैं? चार प्रकार से बात कर सकते हैं। और चार प्रकार कौन-कौन से हैं देख लेना। नंबर एक, नंबर वन होगा आपका पैन, थोड़ा सा स्पेस छोड़ना एक लाइन का या दो लाइन का, फिर लिख ला पैन के बाद होता है आपका लैन, लोकल एरिया नेटवर्क, फिर होता है बच्चे आपका मैन, और मैन के बाद आपका होता है बच्चे फोर्थ वन वैन होता है। क्या होता है? वैन होता है। तो कितने प्रकार के होते हैं बोलेंगे सभी दोस्त एक बार। कितने प्रकार का होता है? पैन, फिर आपका लैन, फिर मैन और फिर वैन होता है। ये है क्या समझो। पैन है सबसे छोटा नेटवर्क। क्या बोलोगे? स्पैन सबसे छोटा नेटवर्क है, सबसे छोटा नेटवर्क। और एब्रीविएटेड फॉर्म है पैन। किसका एब्रीविएशन है? Personal area network. क्या बोलोगे? Personal सॉरी पर्सनल कर दिया मैंने, पर्सनल एरिया नेटवर्क। पर्सनल मतलब हमने आपस में इसको डिजाइन कर लिया। आपस में कैसे? जैसे सबसे अच्छा उदाहरण होता है इसका ब्लूटूथ। ब्लूटूथ आपको कोई इमेज चाहिए थी, यूज किया ब्लूटूथ आपने? नहीं। जैसे ब्लूटूथ से पहले कोई पिक्चर मंगानी, गाने मंगाने, ठीक है, कोई दिक्कत? ब्लूटूथ। और ब्लूटूथ के बाद में आपका इसी में आता है हॉटस्पॉट। जैसे आप मोबाइल का हॉटस्पॉट ओपन कर लेते हैं, जो भिखमंगे दोस्त होते हैं जिनका नेट ख़त्म हो जाता है तो वो हॉटस्पॉट मांग लेते हैं और आप लोग हॉटस्पॉट उनको दे देते हो। पासवर्ड बड़ा तकड़ा सा लगा देते हैं हम कभी कभी, ले भिखारी ले, ऐसा पासवर्ड। तो क्या बोलोगे? तो ये क्या है, एक छोटा नेटवर्क है जो बहुत दूरी, कम दूरी के लिए, किसके लिए, बहुत कम दूरी तक काम करता है। इसकी अपनी लिमिटेशंस हैं बच्चे। ब्लूटूथ हुआ, हॉटस्पॉट हुआ, ऑलमोस्ट 20 टू 30 मीटर तक ही ये काम करता है, 20 से 30 मीटर तक। ऐसा नहीं है आपने हॉटस्पॉट खोल दिया, आपकी सहेली चेन्नई में है और आप हैं दिल्ली में, तो सहेली ने हॉटस्पॉट वहाँ से ऑन कर दिया और आप चला लोगे, नहीं, पॉसिबल ही नहीं। ठीक है, तो क्या बोलोगे, 20 से 30 मीटर इसकी अपनी एक रेंज है, एक लिमिट है। ओके, चलो एक बच्चा कह रहा सर जी 4-5 साल हो गए हैं तैयारी करते हुए, सिलेक्शन नहीं होता, क्या करूं? संतोष कुमार जी कह रहे हैं बच्चे तैयारी में कोई कमी रह रही होगी, तैयारी में कोई कमी रह रही होगी दोस्त, उसको पहचाने। इसके बाद में आता है LAN, local area network. Local area network, अपनी कमजोरी पहचानो, देखो आप कहाँ कमजोर हैं, मैथ में, रीजनिंग में या जीएस में, हिंदी में या फिर कंप्यूटर में, तो वहीं वहीं आपको मेहनत करनी चाहिए। Local area network, local area network की लिमिटेशन कितनी है बच्चे? लोकल एरिया नेटवर्क होता है इन ए ऑफिस, जैसे कि हमारा स्टूडियो है, आप सभी ने देखा होगा, स्टूडियो की वीडियो देखिए ना, तो स्टूडियो में ये क्या है, सब कंप्यूटर आपस में कनेक्ट है। एक हमने नेटवर्क बना लिया इन ए ऑफिस, या मैं बोल सकता हूं इन ए बिल्डिंग। एक बिल्डिंग में जैसे कोई होता है, किसी किसी बिल्डिंग का हेडक्वार्टर है, ठीक है, तो वहां जो सारे नेटवर्कों का कंट्रोल है, ये जो सारे नेटवर्क हैं आपस में कनेक्ट है। जैसे हमारे जितने भी ऑफिस के मेंबर्स काम करते हैं उन सब के लिए एक प्रिंटर है, वो कोई भी कमांड देगा एक प्रिंटर से कमांड आएगी। मतलब हमने कुछ कंप्यूटरों को जोड़ लिया एक बिल्डिंग में, एक ऑफिस में। इसको बोलते हैं हम एक, क्या बोलेंगे, लोकल एरिया नेटवर्क, लैन इसको कहा जाता है। क्या बोलोगे, लोकल एरिया नेटवर्क अपने लिमिट का होता है 50 से लेकर के 60 मीटर, इसकी लिमिटेशन कितनी है? 50 से 60 मीटर तक होता है, ठीक है। बहुत जल्दी आएगा बच्चे पेड बैच, पेड बैच बहुत जल्दी आएगा। फिर आता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। क्या बोलोगे? मेट्रोपॉलिटन, मेट्रो सिटीज जानते हो? जैसे दिल्ली हुई, चेन्नई हुई, आपकी कोलकाता हुई, मद्रास हुई, बंगलौर हुई, ये मेट्रो सिटीज में आते हैं। Metropolitan area network, metropolitan area network ये क्या होता है, इसकी लिमिटेशंस क्या हैं? अगर मैं बात करूं, इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है सिटी केबल। आज तो बच्चे डीटीएच आ गया है, डायरेक्ट टू होम है आज तो, डिश टीवी की छतरी लगाई और चला लिया। पहले क्या होता था, शहर में होता था आपका डिश टीवी, मतलब कि केबल कनेक्शन होता था और पूरा शहर उसी से चलाता था, है ना। सौ रुपये महीने, दो सौ रुपये महीने दे करके चलाया किसी ने? नहीं चलाया। आपके घर में किसी ने देखा? पहले केबल होते थे, ये जो छतरी अब आई है ना डीटीएच, डिश टीवी आ गया, वीडियोकॉन आ गया, है ना, इन सबसे स्काई टीवी आ गया, इन सबसे पहले होता था आपका क्या, सिटी केबल हुआ करता था। चलाया है सर, चलाया है, बहुत बढ़िया, आज भी है हमारे यहाँ। तो सिटी केबल होता है बच्चे, और इसकी लिमिटेशन कितनी है कि ये आपका बोलते हैं 10 किलोमीटर से लेकर के और 50 किलोमीटर तक के एरिया को कंट्रोल कर सकता है। 50 किलोमीटर तक इसकी लिमिट है। तो ये क्या हो गया, इन ए सिटी, इसके द्वारा एक शहर को जोड़ा जा सकता है। बहुत बढ़िया। इसके द्वारा विनीत सिंह कह रहे हैं क्या हाल है सर? मैं बढ़िया हूँ एकदम, आप बताओ आप कैसे हैं? आप बढ़िया तो मेरे दोस्त मैं भी बढ़िया, ठीक है भाई। फिर आता है बच्चे वायरलेस, सॉरी वायरलेस बोल रहा हूँ, वाइड एरिया नेटवर्क। क्या बोलोगे? वाइड एरिया नेटवर्क आ जाता है। वाइड एरिया नेटवर्क क्या होता है? अब शहर को तो जोड़ लिया, बचा देश, देश तो क्या बोलेंगे, इन ए कंट्री होता है। वो तो सिटी में हो गया, ये होता है इन ए कंट्री, एक शहर के नेटवर्कों को आपस में जोड़ना, ठीक है। जैसे कि जियो समझो आप, जियो पूरे देश में उसके यूजर्स हैं, तो नेटवर्क कहाँ फैला हुआ है? पूरे देश में। कैसे? तो जब जियो हुआ आपका शुरू, तो जियो से पहले उसकी लाइन बिछाई गई, फाइबर की लाइन बिछाई जाती है। मैं बताऊंगा फाइबर केबल्स, कोएक्सियल केबल्स क्या होती हैं। तो इन ए कंट्री किसके द्वारा? वायरिंग के द्वारा इनको जोड़ा जाता है बच्चे। In a country, in a world, in a world, एक देश से दूसरे देश तक का भी नेटवर्क, एक देश से दूसरे देश तक का भी नेटवर्क होता है। जैसे देखो आप देखते हैं कैसे बिछती हैं लाइन। अगर मैं आपको बताऊं बच्चे, अगर मैं आपको बताता हूं, अगर हम देखें केबल लाइंस की बात कर रहे हैं, किसकी?
दिखा देता हूं मैं आपको एक बार। देखो ये देख रहे हैं आप, ये, ये केबल है। ये ऐसे केबल होते हैं जो समुद्र के द्वारा, ये समुद्र में से होकर के बिछाए जाते हैं। भाई एक देश से दूसरे देश कैसे जाएगा? इतनी मोटी कोटिंग होती है कि इसको मछली या समुद्री जीव नुकसान नहीं पहुंचा पाते। देख पा रहे हैं आप केबल्स, ये हम पढ़ेंगे। ये क्या बोलेंगे? केबल है। ठीक है, बहुत बढ़िया। कोई दिक्कत यहां तक की बात में? यहां तक की बात में कोई दिक्कत बोलेंगे एक बार। तो ये केबल्स होती हैं जो बिछाई जाती हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। कमल सागर जी कह रहे हैं जो स्टूडेंट यूपीएसआई के छात्रों को अकेला छोड़ लेखपाल के स्वार्थ में व्यस्त थे, अब हम भी उनका साथ न दे रहे हैं, भले जाओ कोर्ट। क्या है ये? वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया, ये अच्छा है। मैं तुम्हें एक बात बता दूं बच्चे, अभी आप छोटे बच्चे हो, छोटे बच्चे क्या मतलब शायद आप बहुत दिनों से मुझसे बड़े भी हो सकते हैं, लेखपाल वाले बहुत सारे बच्चे, लेकिन कोई भी भर्ती प्रक्रिया अगर दोस्त कोर्ट में चली जाती है तो आप कोई भी ट्विटर अभियान करें, कुछ भी आप यूट्यूब पर खड़े होकर के चिल्लाएं, चाहे आप करोड़ों हो, दो करोड़ हो या पाँच करोड़ हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है सरकार को। कभी भी भर्ती कोर्ट में चली जाती है तो सरकार सिर्फ और सिर्फ जवाब देना जानती है कोर्ट में, और वो अपने पक्ष की तैयारी करती है किसके लिए? सिर्फ और सिर्फ जवाब देने के लिए। किसमें? आपका कोर्ट में। वो किसी बच्चे की प्रतिक्रिया का जवाब नहीं देती, वो किसी यूट्यूब चैनल की प्रतिक्रिया का जवाब नहीं देती। समझ रहे हैं? तो हमेशा जो गवर्नमेंट को करना होता है वो गवर्नमेंट करेगी कोर्ट के डिसीजन पर। ओके, चलो भाई बोलेंगे। Wide area network in a country in a world, ये क्या होता है? सबसे बड़ा नेटवर्क होता है जिसके द्वारा दुनिया को जोड़ा जाता है। जैसे कुछ नेटवर्क हैं आपके जनरेशन्स में, आप कौन कौन से जानते हो? कुछ नेटवर्क जैसे कि टू जी हो गया, ये आपके वाइड एरिया नेटवर्क में आते हैं। टू जी से पूरे देश में टू जी चलता है, ठीक है। टू जी हो गया, थ्री जी हो गया, फोर जी हो गया, फाइव जी हो गया, ये बहुत अच्छे एग्जाम्पल है किसके? वाइड एरिया नेटवर्क के। ठीक है, क्या बोलेंगे? यहां देखो ध्यान से बच्चे, अगर टू जी की बात करता हूं तो टू जी का क्या बोलोगे आप? टू जी कब लॉन्च हुआ आपका? नाइनटीन नाइंटी वन में। थ्री जी पूछे आपसे कब लॉन्च हुआ? टू थाउजेंड वन में लॉन्च हुआ। फोर जी पूछे टू थाउजेंड नाइन में लॉन्च हुआ, और फाइव जी पूछे आपसे टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में लॉन्च हुआ, में लॉन्च हुआ। तो ये बहुत पूछता है बच्चे, सिंपली तो इनकी फुल फॉर्म पूछ लेता है, लैन क्या है, मैन क्या है, क्रम में लगाने को दे देता है सबसे बड़े नेटवर्क से सबसे छोटे नेटवर्क की तरफ। एक बच्चा पूछ रहा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है जी, जी क्या होता है? जी का मतलब होता है दोस्त generation, second generation internet, third generation, fourth generation और फिफ्थ जनरेशन। क्या बोलोगे? जी फोर जनरेशन। पूछ सकता है बिल्कुल आप, ये पूछ सकता है आप लोगों से थ्री जी में व्हाट इज जी, जी स्टैंड्स फॉर, तो आप क्या बोलोगे? Generation, third generation. Any problem? इतनी बात क्लियर है? इतनी बात मेरे दोस्त क्लियर है? बोलेंगे एक बार। चलो हाँ, सिक्स जी सेवन जी सब आएंगे, एट जी भी आएगा, नाइन जी भी आएगा, नाइन जी भी आएगा। चलो पार्ले जी, पार्ले जी तो पहले ही आ गया था सबसे पहले। अब आते हैं इंटरनेट के विकास की तरफ। याद रख लेना बच्चे, यहाँ नोट बनाएंगे कुछ बहुत अच्छे। 1969 में अमेरिकी रक्षा विभाग ने, मैंने ये नाम आपसे दो तीन बार पहले भी लिया है और मैंने बताया था मैं इसको आगे पढ़ाऊंगा, तो आज नंबर आया। उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिकी रक्षा विभाग ने, जो डिफेंस डिपार्टमेंट है अमेरिका का, अमेरिकी रक्षा विभाग ने, ने एक, एक यंत्र बनाया, यंत्र बनाया या मशीन थी पूरी एक, जिसे एर्पानेट नाम दिया गया। क्या नाम दिया? जिसे अर्पानेट नाम दिया। बच्चे इसका फुल फॉर्म मैं आपको पहले भी लिखवा चुका हूं, तो बोलेंगे एक बार, जिसे एर्पानेट नाम दिया और यही एर्पानेट और यही अर्पानेट इंटरनेट के विकास का आधार बना। क्या बोलोगे? अर्पानेट इंटरनेट के विकास का, इंटरनेट के विकास का आधार बना। तो आपसे कोई भी पूछे कि इंटरनेट के विकास का आधार कौन सा यंत्र था या कौन सी मशीन थी विकास का आधार बना, तो वो कौन था? एर्पानेट। एर्पानेट बोले तो बच्चे advance research project agency network, ये एर्पानेट का पूरा नाम है, हम पहले भी लिख चुके हैं। Advance research project agency net. Narsingh Nishad ji एकदम ठीक आंसर दे रहे हैं, बुलबुल चौहान एकदम ठीक दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। चलो कोई दिक्कत। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में बना और इसी का, इसी advance research project agency net का प्रयोग सबसे बढ़िया किया किसने? नाइनटीन एटी नाइन में टिम बर्नर्स ली ने। नाइनटीन एटी नाइन में टिम बर्नर्स ली ने डब्ल्यू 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 और यानी क्या बोलते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब और H T M L, H T M L का विकास किया। अगर बात आएगी क्या बच्चे, डब्ल्यू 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 और W W W world wide web और एच टी एम एल का विकास किसने किया? Tim Berners Lee. इसको मार्क करके रखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। तो डब्ल्यू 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 क्या है बच्चे? डब्ल्यू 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 होता है आपका world wide web, world wide web, कोई दिक्कत? और ऐसे ही आपका एच टी एम एल क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट, अभी पढ़ेंगे हम एच टी एम एल को, एच टी एम एल होता क्या है? Hyper text markup language, markup language H T M L, कोई दिक्कत? ये एच टी एम एल इन्होंने बनाया क्यों, क्या इस्तेमाल इसका होता है, इंटरनेट का, इंटरनेट को चलाने में क्या उपयोग है? तो याद रख लेना, किसी वेब पेज को, किसी वेब पेज को डिजाइन करने के लिए, किसी वेब पेज को डिजाइन करने के लिए एच टी एम एल भाषा हो गई ना एक, एच टी एम भाषा, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का प्रयोग होता है। अब आपके दिमाग में प्रश्न आएगा कि भैया जी फिर वेब पेज क्या होता है? वेब पेज क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूं वेब पेज क्या होता है। जैसे बच्चे आप क्रोम इस्तेमाल करते हो, अभी तो आप सर्च इंजन नहीं जानते, अभी तो आप ब्राउजर भी नहीं जानते हैं। जैसे क्रोम है, एक ब्राउजर है, ठीक है। मैं इस पर गया और मैंने सर्च किया क्या, रोजगार, rojgar with Ankit, क्या कर दिया मैंने, सर्च कर दिया। तो यहां एक लिंक खुल करके आता है, क्या आता है, एक लिंक खुल करके आया। अब ध्यान से समझना, वेब पेज क्या होता है, ये एक होम पेज है। ये क्या है, एक होम पेज है। तो किसी भी लिंक पर क्लिक करने पर, किसी भी लिंक पर क्लिक करने पर, क्या बोलोगे? किसी भी लिंक पर क्लिक करने पर, जैसे ये लिंक आ रहे हैं, मैं इस पर क्लिक कर दूं, किसी भी लिंक पर क्लिक करने पर जो पेज खुले, जो पेज खुले उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलते हैं हम लोग वेब पेज। क्या बोलेंगे? किसी भी लिंक पर, किसी भी लिंक पर क्लिक करने पर जो पेज खुलता है, ध्यान से आएंगे, अब बात आया, किसी भी, किसी भी लिंक पर क्लिक करने से, करने से जो पेज ओपन होता है, बहुत बढ़िया, किसी भी लिंक पर क्लिक करने से जो पेज ओपन होता है या खुलता है, पेज ओपन होता है, उसे वेब पेज कहते हैं। वेब बोले तो वेबसाइट, वेब पेज कहते हैं, वेब पेज कहते हैं। ये तो बात हुई किसकी हमारी, ये बात हुई हमारी किसकी, एच टी एम एल की बात, बात बोलते बात को। और W W W world wide web क्या है? पूरी दुनिया भर में जो ये कंप्यूटर फैले हुए हैं, पूरी दुनिया भर में फैले हुए कंप्यूटरों का जाल डब्ल्यू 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 है। वेब, वेब किसको बोलते हैं? स्पाइडरमैन देखिए तुमने, उसका जाला, मकड़ी, वेब बोलते हैं जाल को, जाले को। जैसे स्पाइडरमैन करता ना ऐसे, ऐसे ही तो करता है। तो वो कौन सा है? वो जाला है, वेब। तो वो जाल किसका? पूरे वर्ल्ड वाइड, पूरे विश्व स्तर पर कंप्यूटरों का जो जाल है, कंप्यूटरों का जो जाल है वही आपका वर्ल्ड वाइड वेब कहलाता है। किसी भी लिंक पर क्लिक करने से जो पेज ओपन होता है बच्चे, पेज ओपन होता है उसको वेब पेज बोलते हैं। और वेब पेज को डिजाइन करने के लिए किसका इस्तेमाल होता है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का इस्तेमाल होता है। कोई दिक्कत? अब जैसे मैंने बताया कोई लिंक है, एक फुल फॉर्म आती है बच्चे, पूछी जाती है बहुत, और इस बार Delhi Police में दो तीन सेट में पूछी गई, URL का पूरा नाम क्या होता है? तो URL का पूरा नाम होता है uniform resource locator. Important mark करके लिखोगे बच्चे, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अब ये क्या है? URL लोकेट करता है। जैसे आप जीपीएस चलाते हो, जीपीएस में आपको कहीं जाना है, जहां आपको जाना है आप वो एड्रेस डालते हो तो वो लोकेशन आपको दे देता है, लोकेट कर देता है आपको कि भैया ऐसे ऐसे जाओगे। तो जब आप किसी वेबसाइट पर जा रहे हैं, किसी वेब पेज पर जा रहे हैं, उस वेब पेज का जो पता है वो कौन बताता है? URL बताता है। लिखेंगे, किसी किसी वेबसाइट का पता, किसी वेबसाइट वेबसाइट का पता URL बताता है। बताऊंगा मैं आपको जब डोमेन पढ़ाऊंगा बहुत अच्छे से, डॉट कॉम वगैरह सब कुछ एकदम से ओपन करके देखेंगे, ठीक है। करंट अफेयर्स मैं नहीं पढ़ाता हूं दोस्त, अजय कुमार यादव जी, सोनवीर सर पढ़ाते हैं। कोई दिक्कत बच्चे? एड्रेस प्रोवाइड करने का काम कौन करता है? तो हम क्या कह सकते हैं, यह वेब पेज पर, यह वेब पेज पर एड्रेस प्रोवाइड करता है। एड्रेस प्रोवाइड बोले या बोले प्रदान, एड्रेस प्रोवाइड करता है। कोई दिक्कत बच्चा इतनी बात में? ये बात हुई URL की। अब ये जो डब्ल्यू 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 थी, वर्ल्ड वाइड वेब, यानी पूरी दुनिया में फैला हुआ कंप्यूटरों का जो जाल है, लिख देता हूं मैं एक बार क्योंकि आपको सिर्फ बोला हुआ कभी ध्यान नहीं रहता है, और जो लिखते हैं उसी को आप लिखते हो, ऐसा नहीं करते आप कि भाई बोल लिया तो अपने आप नोट्स बना लूँ थोड़े से, ठीक है। Delhi Police के लिए जीएस का सेट चलता है बच्चे, शाम तीन तीन बजे की क्लास में जुड़ो। तीन बजे यूट्यूब पर क्लास होती है जीएस नाम से, यूपी पुलिस कांस्टेबल और लेखपाल की। जीएस किसी भी एग्जाम के लिए अलग नहीं है, किसी भी एग्जाम के लिए अलग नहीं है। वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है। तो बच्चे ये क्या है? विश्व भर में फैला कंप्यूटरों का जाल, विश्व भर में फैला कंप्यूटरों का एक जाल। अब इस डब्ल्यू डब्ल्यू को कंट्रोल कौन करता है? जो दुनिया भर में, जैसे मैंने कल बताया, इंटरनेट पर जो पकड़ है वो आई कैन संस्था सबसे ऊपर संस्था है। ऐसे ही बच्चे मुझे बताओ आप लोग, डब्ल्यू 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 को कंट्रोल कौन करता है? तो याद रख लेना, W W W world wide web को कंट्रोल करने के लिए, को कंट्रोल करने के लिए करने के लिए एक संस्था बनाई गई है, को कंट्रोल करने के लिए एक संस्था, एक संस्था, सॉरी, एक संस्था W W W W W W C काम करती है। किसी बच्चे का आंसर आया? डब्ल्यू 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 सी काम करती है। तो डब्ल्यू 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 पर कंट्रोल किसका है? वो है डब्ल्यू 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 सी। इसी बार Delhi Police में पूछा हुआ क्वेश्चन था। डब्ल्यू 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 सी का मतलब क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब। तो आप क्या हो गया बच्चे? वर्ल्ड वाइड वेब कॉन्सोर्टियम। क्या बोलते हैं? Consortium. World wide web consortium इसको हम कहते हैं। ठीक है। अब बच्चे यहां बात आती है कि इसको हम और क्या बोल सकते हैं। वर्ल्ड वाइड वेब को हम बोल देते हैं कई बार डब्ल्यू थ्री या थ्री डब्ल्यू भी इसको बोल देते हैं। तो मैं इसको क्या बोल सकता हूं संस्था को? डब्ल्यू थ्री सी या three C three W C भी इसको कहा जाता है। डब्ल्यू थ्री मतलब तीन बार W, world wide web, world wide web C four consortium, या थ्री डब्ल्यू मतलब वर्ल्ड वाइड वेब कॉन्सोर्टियम। तो आपको देखने को मिल सकता है कंप्यूटर शब्दावली में डब्ल्यू थ्री सी का क्या अर्थ है। कॉन्सोर्टियम मतलब एक संगठन हो गया, संगठन हो गया आपका जो किसको किसको नियमित करता है, किसको कंट्रोल करता है बच्चे, किस पर नियंत्रण रखता है, वर्ल्ड वाइड वेब पर, वर्ल्ड वाइड वेब पर क्या करता है, कंट्रोल करता है। तो वो कौन सी संस्था है? डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। ठीक है, ऐसे ही एक नाम आता है आपके सामने डब्ल्यू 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 डब्ल्यू, या इसको हम कह देते हैं फोर डब्ल्यू और डब्ल्यू फोर। कंप्यूटर शब्दावली में डब्ल्यू फोर का क्या मतलब होता है? ये होता है बच्चे वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म होता है। क्या होता है? World wide, world wide sorry world wide web worm होता है। कोई दिक्कत बच्चे? वॉर्म होता है। डब्ल्यू डब्ल्यू एक फुल फॉर्म आपको याद रख लेनी है। ओके, अब फटाफट से एक क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं मैं आप लोगों से, मुझे आंसर करना। कल मैंने बताए थे इंटरनेट को चलाने के लिए कौन से प्रोटोकॉल इस्तेमाल होते हैं, जल्दी से बताएंगे। इंटरनेट को, इंटरनेट को चलाने के लिए बोलेंगे फटाफट से, नहीं आंसर नहीं मिलेंगे बच्चे, उसमें क्लास का लिंक है, पीडीएफ के आंसर नहीं मिलते हैं। आप लोग मतलब ऐसा कैसे हो जाते हो, बिल्कुल भी मेहनत नहीं करना चाहते हो, रटना चाहते हो, वो इसीलिए आंसर नहीं दिए क्योंकि फिर आप लिमिटेड ही पढ़ोगे, क्वेश्चन का आंसर पढ़ोगे आप, नहीं कभी नहीं, आंसर कभी नहीं मिलेंगे उसके। ठीक है, इंटरनेट पर प्रोटोकॉल कौन कौन सी बताई बच्चे मैंने आपको? इंटरनेट पर, इंटरनेट पर प्रोटोकॉल मैंने दोस्त आपको कौन कौन सी बताई थी?
ओवरऑल तीन प्रोटोकॉल होती है। एक बताई थी मैंने टीसीपी, एक बताई थी मैंने आईपी, एक बताई थी एचटीटीपी। लेकिन एचटीटीपी पर जब हम डेटा भेजते हैं, ये इंटरनेट चलाने के लिए, किसी डेटा को पहुंचाने के लिए प्रोटोकॉल है। देखेंगे ध्यान से, ये हम कल पढ़ चुके। टीसीपी बंडलों में तोड़ता है, आईपी क्या करता है, सिग्नल को आगे भेजता है, आगे भेजता है यानी एक्सटेंड करता है। क्या करता है, एक्सटेंड करने का काम करता है। ये क्या करता है, इंफॉर्मेशन को छोटे छोटे बंडल में तोड़ता है, छोटे छोटे बंडल में तोड़ता है। और फिर बात आती है एचटीटीपी क्या काम करता है, ये करता है आपका क्या बोलोगे, इंफॉर्मेशन को सेंड करने का काम। क्या बोलेंगे, डेटा, भाई इसने तोड़ दिया, इसने एक्सटेंड करके आगे को भेज दिया, और फाइनली रिसीविंग किसके द्वारा हुई, एचटीटीपी क्या करता है, डेटा को, डेटा बोलो या सिर्फ डेटा नहीं बोल सकते, इंफॉर्मेशन भी बोल सकते हैं, डेटा इंफॉर्मेशन को फाइनली एक्सेस कराता है, फाइनली एक्सेस कराता है। कौन कराता है बच्चे, एचटीटीपी। एचटीटीपी यानी कि हम कह सकते हैं फाइल को ट्रांसफर कराता है, फाइल को ट्रांसफर कराता है। कोई दिक्कत? लेकिन बच्चे जब हम इंटरनेट में HTTP hyper text transfer protocol, इसका पूरा नाम लिखेंगे पहले तो। एचटीटीपी का पूरा नाम क्या है, hyper text, hyper text transfer protocol. समझेंगे बात को, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और बच्चे ये जब डेटा हम भेजते हैं, याद रख लेना, एचटीटीपी के द्वारा के द्वारा भेजा गया डेटा, भेजा गया जो डेटा होता है असुरक्षित रहता है, अनसेफ रहता है। क्या बोलोगे, सिक्योर नहीं होता है, असुरक्षित रहता है।
तो उससे बचने के लिए, तो उससे बचने के लिए, और Delhi Police कांस्टेबल में अभी ये फुल फॉर्म पूछी गई, उससे बचने के लिए प्रीवियस ईयर में कैसे बचे, डेटा तो सिक्योर नहीं है तो सिक्योर कैसे किया जाएगा, तो उससे बचने के लिए एच टी टी पी एस का इस्तेमाल होता है। यानी अब डेटा को सिक्योर करना पड़ेगा ना, और सिक्योर करने के लिए कौन सी टेक्निक है, कौन सा प्रोटोकॉल है आपका, एच टी टी पी एस। और एच टी टी पी एस का क्या अर्थ होता है बच्चे, यानी एस का क्या अर्थ होता है, क्या बोलोगे, हाइपर टेक्स्ट। देखो ये जो हमारा दोस्त यहाँ बैठे हुए हैं स्ट्रीमिंग के लिए, हमारी टीम के मेंबर, एक शंकर नाम का बच्चा है, उनको ये बार-बार आउट कर रहे हैं, डिलीट कर रहे हैं। आप बच्चे ऐसी नौबत क्यों लेके आते हो? आप लोग यहाँ पढ़ने के लिए आए हो, <coughs> ठीक है। क्या बोलोगे? मैंने बोला कि ये क्या है, ये क्या है आपका एच टी टी पी एस। आप लोग पढ़ने के लिए आते हो, पढ़ो सिर्फ, ठीक है। बोलेंगे फटाफट से, hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol secure. क्या बोलोगे? सिक्योर। अभी मेरे दोस्त तुम यूट्यूब की दुनिया की हकीकत नहीं जानते हो, बहुत दूर हो अभी, शायद आपको जानने में समय लग जाएगा और आप एक बात कहेंगे कि हमसे भूल हुई, हमसे भूल हुई और हम पहचान नहीं पाए। बच्चों के लिए जरूरी है क्या? जरूरी है कि जो सिलेबस है उसको तैयार करना, बाकी सारी चीजों से दूर हट करके। और जब जब आप अपना ध्यान भटकाओगे, आप मेरिट से नीचे रह जाओगे, और मेरिट से जब नीचे रह जाओगे तो दोस्त बाद में फिर उदासी, मायूसी रह जाती है, एक दुख रह जाता है, एक मलाल रह जाता है। तो इतनी मेहनत करो कि कभी मेरिट से चूको ना। हमारी तैयारी में हमेशा कमी होती है। मैं अगर बोलूं कि मैं सफल नहीं हुआ तो मेरी कमी है, मुझे एक्सेप्ट करना चाहिए, ठीक है। बिल्कुल कराएंगे सूरज सिंह, सूरज सिंह बिल्कुल कराएंगे, फ्लोर भी कराऊंगा, सीलिंग भी कराऊंगा। बहुत आसान फॉर्मूला है एम एक्स एक्सएल के, आसानी से समझेंगे। समझ रहे हैं बच्चे? क्या बोलोगे? इंटरनेट पर प्रोटोकॉल की बात कर रहे हैं, एच टी टी पी के द्वारा भेजा गया डेटा असुरक्षित रहता है, उससे बचने के लिए एच टी टी पी एस का इस्तेमाल हम करते हैं। ओके, यहां तक की बात तक बच्चे आज पढ़ेंगे और इसके बाद में हम लोग शुरू करेंगे किसको, इंटरनेट से जुड़ने के लिए जरूरी चीजें क्या हैं इंटरनेट से। जैसे कि हमको चाहिए क्या, मॉडेम चाहिए, कंप्यूटर चाहिए, एक ऐसी कंपनी चाहिए जो हमको इंटरनेट दे, और जो कंपनी हमको इंटरनेट देती है जैसे वोडाफोन, उसको बोलते हैं I S P, internet service provider. Internet service provider हम कहते हैं। बच्चे मैं झूठी दिलासा देने काम नहीं करता, मेरी बातें कड़वी हो सकती हैं आप लोगों के लिए, आप इस बात को जानते हैं, और मैं इग्नोरेंस बिल्कुल नहीं चाहता। मैं कहता हूं कि आप रहे हैं तो मेहनत करते रहो, आपको सफल सफल कराने का एकमात्र तरीका सिर्फ मेहनत है और कोई तरीका नहीं है। टेस्ट नहीं बिसना बिटिया बच्चे, आप लग, शायद लगातार क्लास नहीं कर रहे हैं। टेस्ट तब होता है जब थर्सडे तक लेक्चर चलता है, फिर फ्राइडे को उसकी प्रैक्टिस करते हैं। अब हमारी प्रैक्टिस इस बार मंडे में हो गई थी, है ना, सॉरी उसमें वेडनेसडे में, तो नया चैप्टर हमने चलाया, इसलिए हम प्रैक्टिस नहीं कर पाए। ओके, तो अपना ध्यान रखो बहुत बहुत सारा सभी बच्चे, और जरूर जरूर कमेंट करके मुझे बताओ कि आप लोगों को क्लास कैसी लगी। दो लेक्चर हो चुके हैं, बहुत छोटे छोटी क्लासेस कर रहे हैं, बड़े आराम से आप इनको अपने दिमाग में सेट कर सकते हो। बल्कि जो बच्चा अच्छे से पढ़ रहा होगा ना, उसके दिमाग में एक एक शब्द स्कैन हो जाएगा अगर ध्यान से पढ़ता हो। हर परीक्षा में कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्त, हर परीक्षा में, ऐसी कोई परीक्षा ही नहीं है कि जीएस के पार्ट में पूछा जाएगा या तो कंप्यूटर से, लेखपाल में पूछा जाएगा कंप्यूटर से, यूपी पुलिस कांस्टेबल में भी कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछा जाएगा हर एग्जाम में। और दिल्ली के लिए तो स्पेशल कंप्यूटर है ही। और कंप्यूटर की बुक की बात करें, इधर से ये पहुंच चुकी है आपकी। अब इसमें क्या है, इसकी डिजाइनिंग, कलर वगैरह, पेज वेज मेंटेन होकर फाइनली ये मार्केट में पहुंच जाएगी बहुत जल्दी। ठीक है, तो अपना ध्यान रखें बहुत बहुत सारा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय, सरस्वती माता की जय। ख्याल रखो बच्चे, पढ़ो, इधर उधर की बातें छोड़ के सिर्फ पढ़ो। अपने आप को पढ़ाई में जितना ज़्यादा संलग्न रखोगे उतनी जल्दी सफल हो जाओगे। इधर उधर की बातें करोगे तो लेट आप होंगे, नुकसान आपका होगा। Okay, bye bye, take care.